ओम शांति। 28 मई 70 अव्यक्तवाणी हाई-जम्प dene ke liye halka bano। कौन सा समर्पण है? समर्पण समारोह तो नहीं है ना? इस समारोह का नाम क्या है? यह है इनों का अपने जीवन का फैसला करने का समारोह। फैसला किया नहीं है, करने का है। अभी एग्रीमेंट करनी होगी, फिर होगी एंगेजमेंट, उसके बाद फिर संपूर्ण होने का समारोह होगा। अभी यहाँ पहली स्टेज पर आई हो, अभी एग्रीमेंट करनी है, इसलिए सभी आए हैं ना। जीवन का फैसला करने आई हो वा नहीं? बाप दादा भी हरेक का साहस देख रहे हैं। अब कोई बात का साहस रखा जाता है तो साहस के साथ और कुछ भी करना पड़ता है। कई बातें सामना करने के लिए आती है, साहस रखा और माया का सामना करना शुरू हो जाता है। इसलिए सामना करने के लिए हिम्मत भी पहले से ही अपने में रखनी है। यह सभी सामना करने के लिए तैयार है। कोई भी परीक्षा किसी भी रूप में आए, परीक्षा को पास करने के लिए अगर हाई-जम्प देने का अभ्यास होगा तो कोई भी परीक्षा को पास कर लेंगे। तो यह हाई-जम्प लगाने वालों का ग्रुप है। जो समझते हैं हम हाई-जम्प देने वाले हैं, वह हाथ उठाए। यह तो सभी साहस रखने में नंबर वन है। इन्हों को बताना हाई-जम्प किसको कहा जाता है, उसका पहला लक्षण कौन सा है? उनको अंदर बाहर हल्कापन महसूस होगा। एक है अंदर अपनी अवस्था का हल्कापन, दूसरा है बाहर का हल्कापन। बाहर में सभी के कनेक्शन में आना पड़ता है, एक दो के संबंध संपर्क में आना होता है तो अंदर भी हल्कापन, बाहर भी हल्कापन। हल्कापन होगा तो हाई-जम्प दे सकेंगे। इस ग्रुप को ऐसा हल्का बनाना जो कहाँ भी जाए तो हिल मिल जाए, इतना साहस है। अगर इतनी सभी कुमारियां समर्पण हो जाए तो क्या हो जाएगा? इस भट्टी से ऐसा होकर निकलना है जो जैसा भी कोई हो, जहां भी हो, जैसी भी परिस्थिति हो, उन सभी का सामना कर सके, क्योंकि समस्याओं को मिटाने वाले बनकर निकलना है, न कि खुद समस्या बन जाना है। कोई तो समस्याओं को मिटाने वाले होते हैं, कोई फिर खुद ही समस्या बन जाते हैं। तो खुद समस्या न बनना, लेकिन समस्याओं को मिटाने वाले बनना है। फिर बाप दादा इस ग्रुप का नाम क्या रखेंगे? कर्म करने के पहले नाम रखते हैं, इसीलिए कि जैसा नाम वैसा काम करके दिखाएंगे। इतने उम्मीदवार होना, कहते हैं ना, बड़े तो बड़े छोटे बाप समान। यह ग्रुप भी बहुत लाडला है, उम्मीदवार है। साहस के कारण ही बाप दादा इस ग्रुप का नाम रखते हैं शूरवीर ग्रुप। जैसा नाम है वैसा ही सदैव हर कार्य शूरवीर समान करना, कब कायर नहीं बनना, कमजोरी नहीं दिखाना। काली का पूजन देखा है, जैसे वह काली दल है ना, वैसे इस सारे ग्रुप को फिर काली दल बनना है। एक एक काली रूप जब बनेंगी तब समस्याओं का सामना कर सकेंगी। विशेष कुमारियों को शीतला नहीं बनना है, काली बनना है। शीतला भी किस रूप में बनना है वह अर्थ भी तो समझती हो, लेकिन जब सर्विस पर हो, कर्तव्य पर हो तो काली रूप चाहिए। काली रूप होंगी तो कभी भी किसी पर बलि नहीं चढ़ेगी, लेकिन अनेकों को अपने ऊपर बलि चढ़ाएंगी। कोई पर भी स्वयं बलि नहीं चढ़ना, लेकिन उसको अपने ऊपर अर्थात जिसके ऊपर आप सभी बलि चढ़ी हो उन पर ही सभी को बलि चढ़ाना है। ऐसी काली अगर बन गई तो फिर अनेकों की समस्याओं को हल कर सकेंगी। बहुत कड़ा रूप चाहिए। माया का कोई विघ्न सामने आने का साहस न रख सके। जब कुमारियां काली रूप बन जाए तब सर्विस की सफलता हो। तो इन सभी को कालीपन का लक्षण सुनाना, सदैव एक स्थिति रहे और विघ्नों को भी हटा सके। इसके लिए सदैव दो बातें अपने सामने रखनी है, जैसे एक आंख में मुक्ति, दूसरी आंख में जीवन मुक्ति रखते हैं, वैसे एक तरफ विनाश के नगाड़े सामने रखो और दूसरे तरफ अपने राज्य के नज़ारे सामने रखो। दोनों ही साथ में बुद्धि में रखो, विनाश भी स्थापना भी, नगाड़े भी नज़ारे भी, तब कोई भी विघ्न को सहज पार कर सकेंगी। जो कार्य कोई ग्रुप ने नहीं किया वह इस ग्रुप को करके दिखाना है, कमाल करके दिखाना है। सदैव एक दो के स्नेही और सहयोगी भी बनकर चलेंगे तो सफलता का सितारा आप सभी के मस्तिष्क पर चमकता हुआ दिखाई पड़ेगा। कहाँ भी स्नेह व सहयोग देने में कमी नहीं करना। स्नेह और सहयोग दोनों जब आपस में मिलते हैं तो शक्ति की प्राप्ति होती है।
जिस शक्ति से फिर सफलता प्राप्त होती है। इसलिए इन दोनों बातों को ध्यान रखना, जो आपके जड़ चित्रों का गायन है कि देवियाँ एक नज़र से असुरों का संहार कर देती है, वैसे एक सेकेंड में कोई भी आसुरी संस्कार का संहार करने वाली संहारकारी मूर्त बनना है। अब यह बात देखना कि जहाँ संहार करना है वहाँ रचना नहीं रच लेना, और जहाँ रचना रचनी है वहाँ संहार नहीं कर लेना। जहाँ मास्टर ब्रह्मा बनना है वहाँ मास्टर शंकर नहीं बनना। यह बुद्धि में ज्ञान चाहिए। कहाँ मास्टर ब्रह्मा बनना है, कहाँ मास्टर शंकर बनना है। अगर रचना करने के बदली विनाश कर देते तो भी रॉन्ग, और अगर विनाश के बदली रचना रच लेते तो भी रॉन्ग। कहानी सुनी है ना, जब उल्टा कार्य किया तो बिच्छू टिंडन पैदा हुए। तो यहाँ भी अगर संहार के बजाय उल्टी रचना रच ली तो व्यर्थ संकल्प बिच्छू टिंडन मिसल बन पड़ेंगे। तो ऐसी रचना नहीं रचना जो स्वयं को भी काटे और दूसरों को भी काटे। ऐसी रचना रचने से सावधान रहना। जिस समय जिस कर्तव्य की आवश्यकता है उस समय वह कर्तव्य करना है। समय चला गया तो फिर संपूर्ण बन नहीं सकेंगे। तो इस ग्रुप को बहुत जल्दी एग्रीमेंट बाद में एंगेजमेंट करना है। सेवा केंद्रों पर सर्विस में लग जाना, यह है एंगेजमेंट होती है। फिर सर्विस में सफलता पूरी हुई तो तीसरा समारोह है संपूर्ण संपन्न बनने का। तीनों समारोह जल्दी कर दिखाना है। छोटे जास्ती तेज जा सकते हैं, सिखिलदे लाडले भी छोटे होते हैं ना, इसलिए इस ग्रुप को प्रैक्टिकल में दिखाना है। हिम्मत है ना, हिम्मत के साथ उल्लास भी रखना है। कभी हार नहीं खाना, लेकिन अपने को हार बनाकर गले में पिरोना है। अगर गले में पिरोए जाएंगे तो फिर कभी हार नहीं खाएंगे। जब हार खाने का मौका आए तो यह याद रखना कि हार खाने वाले नहीं है, लेकिन बाप दादा के गले का हार है। छोटे छोटे कोमल पत्ते जो होते हैं उन्हों को चिड़ियाएं बहुत खाती है, क्योंकि कोमल होते हैं तो खाने में मजा आता है, इसलिए संभाल रखनी है। जब अपने को एक के आगे अर्पण कर लिया तो और कोई आगे संकल्प से भी अर्पण नहीं होना है। संकल्प भी बहुत धोखा देता है, इसलिए इस ग्रुप को भी टीका लगाना है।
जो कोई की भी नजर न लग सके। तिलक का अर्थ तो समझते हो, जैसे तिलक मस्तिष्क में टिक जाता है, वैसे जो भी बातें निकली वह सभी सदैव स्थिति में स्थित रहे, इसका यह तिलक है। यह सभी बातें स्थिति में स्थित हो जाए तब राज तिलक मिलेगा। स्थिति कौन सी चाहिए वह तो समझते हो ना। इस ग्रुप को यह स्लोगन याद रखना है, सफलता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, असफलता नहीं। सफलता का ही श्रृंगार करना है। नयनों में भी, मुख से भी, मस्तक में भी सफलता का स्वरूप देखने में आए। संकल्प भी सफलता का और दूसरे जो भी कार्य हो उसमें सफलता हो। सफलता ही जन्मसिद्ध अधिकार हो, यह है इस ग्रुप का स्लोगन। भट्टी में पड़ने से सभी कुछ बदल जाता है। सबसे छोटी और ही शो करती है। पूनम बापदादा के आगे बैठी है। जिसमें कोई उम्मीद नहीं होती है वह औरों और ही उम्मीदवार हो दिखलाते हैं। यह कमाल करके दिखाएगी। बाल भवन का एक ही यादगार है। यादगार को हमेशा शोकेस में रखा जाता है, तो अपने को सदैव शोकेस में रखना है। अगर एक छोटी ने कमाल की तो इस सारे ग्रुप का नाम बाला हो जाएगा। अब जो स्लोगन बताया है वह करके दिखाना है। छोटों को बड़ा कर्तव्य कर दिखाना है। इनसे सभी से एग्रीमेंट लिखवाना, कोई भी कारण आए, कैसी भी समस्या आए, लेकिन और कोई पर भी बलि नहीं चढ़ेंगे। सच्चा पक्का वायदा है ना। जैसे बीज बोने के बाद उसको जल दिया जाता है तब वृक्ष में फलीभूत होता है। इस रीति यह भी जो प्रतिज्ञा करते हैं फिर इसको जल कौन सा देना है। प्रतिज्ञा को पूर्ण करने के लिए संग भी चाहिए और साथ साथ अपनी हिम्मत भी। संग और हिम्मत दोनों के आधार से पार हो जाएंगे। ऐसा पक्का ठप्पा लगाना जो सिवाय वाया परमधाम वैकुंठ और कहाँ न चली जाए। जैसे गवर्नमेंट सील लगाती है तो उसको कोई खोल नहीं सकता, वैसे अलमाइटी गवर्नमेंट की सील हरेक को लगाना है। इस ग्रुप से कोई भी कमजोर हुआ तो इन सभी के पत्र आएंगे, समझा? अच्छा, ओम शांति।